हेलो एवरीवन, मैं सुप्रिया आप सभी को SUPRIYA EDUCATION HUB YouTube channel पे स्वागत करती हूँ। आज के वीडियो में मैं आप लोगों को अति महत्वपूर्ण मुहावरा बताने वाली हूँ, जो कि आप लोगों के परीक्षा में पूछा जा सकता है। आज के वीडियो अगर आप लोग हिंदी सौ मार्क्स के है या फिर आप लोगों का हिंदी फिफ्टी मार्क्स है, ठीक है, हिंदी सौ मार्क्स का अगर है आप लोगों को तो आप लोगों को पाँच नंबर का मुहावरा पक्का पूछा जाएगा। और अगर आप लोगों का हिंदी फिफ्टी मार्क्स है तो आप लोगों का दस नंबर का मुहावरा पूछा जाएगा, ठीक है। तो हम दोनों स्टूडेंट, अगर आप लोगों का हिंदी फिफ्टी मार्क्स है या हिंदी सौ मार्क्स है, इस वीडियो को पूरा देखिएगा, आप लोगों के एग्जामिनेशन में हेल्प करेगा। चलिए, सबसे पहला मुहावरा क्या है? अंगारों पर पैर रखना। अंगारों मतलब होता है आग। आग पर पैर रखना का क्या मतलब है? अगर हम लोग जाके अपना पैर आग पर रख रहे हैं, मतलब क्या अपना हम लोग अपने आप को खुद को मुसीबत में डाल रहे हैं, तो इसका मतलब क्या हो जाएगा? जानबूझकर अपने को खतरे में डालना। अंगारों पर पैर रखना का क्या अर्थ हो जाएगा? जानबूझकर अपने आप को खतरे में डालना। तो इसका आप लोगों को परीक्षा में जो पूछा जाता है ना, वो वाक्य प्रयोग द्वारा मुहावरा का अर्थ स्पष्ट करना रहता है। तो हम लोग वाक्य क्या लिखेंगे? दरोगा जी से बैर करना, अंगारों पर पैर रखना, ठीक है। हम लोग दरोगा जी से दरोगा जी से अगर बैर करते हैं तो हम लोग अपने आप को ही खतरे में डालते हैं, ठीक है। अंधा बनना। अंधा बनना मतलब होता है जानबूझ का किसी की उपेक्षा करना। बाप बेटे की ओर से अंधा बन गया था, ठीक है। अंधा बनना का क्या मतलब होता है? तो उसकी तरफ ध्यान उतना नहीं दे रहा था, ठीक है। तो जानबूझकर किसी की उपेक्षा करना, तो बाप बेटे की ओर से अंधा बन गया था। अंधा बनाना, देखिए अंधा बनना और अंधा बनाना दोनों में अंतर है, परीक्षा में आएगा तो आप लोग ध्यान रखिएगा। अंधा बनना मतलब होता है जानबूझकर किसी की उपेक्षा करना, और अंधा बनाना मतलब होता है धोखा देना, मूर्ख बनाना, ठीक है। अंधा बनाना का क्या मतलब होता है? अंधा बनाना का मतलब होता है धोखा देना, मूर्ख बनाना। चवन्नी देकर वह मुझे अंधा बना गया, मतलब वो चवन्नी चलता नहीं है और चवन्नी देके वो आप लोगों को मूर्ख बना दिया, ठीक है। अंधा बनाना मतलब क्या होता है? धोखा देना, मूर्ख बनाना। अपना उल्लू सीधा करना। अपना उल्लू सीधा करना का क्या मतलब होता है? अपना काम निकालना। अपना उल्लू सीधा करना का क्या मतलब होता है? अपना काम निकालना। जब तक उसे अपना उल्लू सीधा करना था वह मेरे साथ लगा रहा। देखिए अपना उल्लू सीधा करने का क्या मतलब है? अगर किसी को भी आप लोगों से कोई काम रहेगा तो वो आप लोगों से तो वो आप लोग के साथ रहेगा, ठीक है। और जैसे ही उसका काम पूरा होगा वो अपना उल्ला उल्लू सीधा करके चला जाएगा, मतलब अपना जब उसका काम अपना काम जब निकल जाएगा तो वहाँ से वो चला जाएगा, और जब तक काम रहेगा तब तक वो आपके साथ रहेगा। अपना उल्लू सीधा करने का क्या मतलब है? अपना काम निकालना। जब तक उसे अपना उल्लू सीधा करना था वह मेरे साथ लगा रहा, जब तक उसको काम था वो उसके पास था, और जब उसका काम निकल गया तो वो चला गया होगा। अपनी खिचड़ी अलग पकाना। अपनी खिचड़ी अलग पकाना का मतलब होता है सबसे अलग रहना। क्या होता है? अपनी खिचड़ी अलग पकाना का मतलब होता है सबसे अलग रहना। जनता पार्टी के सभी नेता एक साथ है, पर राजनारायण अपनी खिचड़ी अलग पका रहा है, मतलब राजनारायण जो है वो अब अलग रह रहा है। अपनी खिचड़ी अलग पकाना का मतलब क्या होता है? अलग रहना। मतलब जनता पार्टी का तो वाक्य प्रयोग द्वारा आप लोग कुछ भी बना सकते हैं।
ठीक है, अपने पाँव में आप कुल्हाड़ी मारना, अपने पाँव में आप कुल्हाड़ी मारना मतलब क्या हो जाएगा? अपनी हानि खुद करना। अपने पाँव में आप कुल्हाड़ी मारना का क्या मतलब हो जाएगा? अपने पाँव में आप कुल्हाड़ी मारना मतलब अगर आप लोग अपने पैर पे खुद कुल्हाड़ी मारे, इसका क्या मतलब है? अपनी हानि हानि स्वयं पहुँचा रहा है। मतलब नौकर ने मालिक से झगड़ा कर अपने अपने पाँव में आप कुल्हाड़ी मार ली। नेक्स्ट क्या है आप लोगों का? अंगार बरसना। अंगार बरसना का क्या मतलब होता है? अधिक गर्मी पड़ना। अंगार बरसना का क्या मतलब होता है? अधिक गर्मी पड़ना। ठीक है, अंगार बरसना का क्या मतलब होता है? अधिक गर्मी पड़ना। तो जेठ की दोपहरी में अंगार बरसता है। अंगार बरसना मतलब क्या हो जाता है? अधिक गर्मी पड़ना। तो जेठ की दोपहरी में अंगार बरसता है। जेठ तो नहीं पता मुझे, लेकिन मई में बहुत सारा गर्मी रहता है। अंगार बरसना मतलब अधिक गर्मी पड़ना। जेठ के दोपहरी में अंगार बरसता है। अंगूठा दिखाना। अंगूठा दिखाना मतलब होता है चिढ़ाना। क्या होता है? अंगूठा दिखाना मतलब होता है चिढ़ाना। बहुत अंगूठा दिखाते हो, ठहरो, मजा चखाता हो। अंगूठा दिखाना का क्या मतलब होता है? चिढ़ाना। मतलब बहुत अंगूठा दिखाते हो, ठहरो, मजा चखाता हो। मतलब वो चिढ़ा रहा है ना, तो उसको मजा चखाएगा। अंधे की लाठी या लकड़ी। अंधे की लाठी का मतलब होता है एकमात्र सहारा। बूढ़े बाप के लिए बेटे, बेटा ही अंधे की लाठी होता है। अकल का दुश्मन। अकल का दुश्मन मतलब होता है मूर्ख। पानी मांगने पर न लाने वाला नौकर अकल का दुश्मन है। अकल का दुश्मन मतलब क्या होता है? मूर्ख। पानी मांगने पर न लाने वाला नौकर अकल का दुश्मन है। अपना उल्लू सीधा करना मतलब अपना काम निकालना, पहले भी हम लोग देख चुके थे। जब तक उसे अपना उल्लू सीधा करना था वह मेरे साथ लगा रहा। आंखों का तारा। आँख का तारा मतलब होता है अत्यंत प्रिय। आँख का तारा क्या मतलब होता है? आँख का तारा मतलब होता है अत्यंत प्रिय। सेठ मनमोहन की आंखों का उजाला है या आँख का तारा है, ठीक है। आंखें खुलना। आंखें खुलना का मतलब होता है ज्ञान होना। आंखें खुलना का मतलब होता है ज्ञान होना। तो सन उन्नीस सौ पैंसठ में चीन की दगाबाजी से भारत की आंखें खुल गई, ठीक है। आंख चुराना। आंख चुराना का मतलब होता है खतरा खाना। आंख चुराना का क्या मतलब होता है? खतरा खाना। चोर प्राय दरोगा जिसे आंख चुराता है। आंख का अंधा गांठ का पूरा मूर्ख धनी। आंख का अंधा गांठ का पूरा मतलब मूर्ख धनी। सेठ मनमोहन आंख का अंधा गांठ का पूरा है, ठीक है। मतलब वो धनी तो है लेकिन मूर्ख है। आंखों के आगे अंधेरा छाना मतलब होता है मूर्छित होना, ठीक है। संसार सुना दिखाई पड़ना, मूर्छा आना। बेटे की मौत से मनोहर की आंखों के आगे अंधेरा छा गया। आंखें गड़ना। आंखें गड़ना मतलब होता है चाह भरी आंखों से देखना। मिठाई पर बालक की आंखें गड़ गई। आंखें गड़ना का क्या मतलब होता है? चाह भरी आंखों से देखना। उंगली उठाना। उंगली उठाना मतलब होता है बदनाम करना। भरी सभा में रमेश ने सुमन पर उंगली उठाई। उंगली उठाना का क्या मतलब होता है? बदनाम करना। भरी सभा में रमेश ने सुमन पर उंगली उठाई। लहू पीकर रह जाना। लहू पीकर रह जाना का मतलब होता है क्रोध को मन में रोकना। राम उसकी बात पर लहू पीकर रह गया। लहू पीकर रह जाना मतलब क्रोध को मन में रोकना। लोहा मानना। लोहा मानना मतलब श्रेष्ठता स्वीकार करना। सभी देश भारतीय सेना का लोहा मानते हैं। लोहा मानना मतलब श्रेष्ठता स्वीकार करना। लोहा मानना मतलब श्रेष्ठता स्वीकार करना। सभी देश भारतीय सेना का लोहा मानते हैं। लाले पड़ना मतलब मुहताज होना। आजकल उसे रोटियों के लाले पड़े हैं। लोहे के चने चबाना मतलब अत्यंत कठिन काम करना। लोहे के चने चबाना मतलब अत्यंत कठिन काम करना। एवरेस्ट शिखर पर जाने से उसे लोहे के चने चबाने पड़े।
लकीर का फकीर मतलब अंधविश्वासी, वह लकीर का फकीर है, लड़कियों को पढ़ा नहीं सकता, ठीक है। श्री गणेश करना का क्या मतलब होता है? शुरू करना। उसने आज से नए व्यापार का श्री गणेश किया है। सितारा चमकना मतलब भाग्य चमकना। आजकल हरि कपूर का सितारा चमका हुआ है। सिर ऊंचा करना मतलब कि सिर ऊंचा करना का मतलब होता है प्रतिष्ठा बढ़ाना। बेटे ने विलायत जाकर बाप का सिर ऊंचा किया है। सिर खाना, सिर खाना मतलब होता है परेशान करना। वो अपनी बातों से मेरा सिर खाता रहा। सिर मुराते ओले पड़ना, आरंभ से ही काम बिगड़ना। सिर मुराते ओले पड़ना का क्या मतलब होता है? आरंभ से ही काम बिगड़ना। इस व्यापार में उसे सिर मुराते ही ओले पड़े, मतलब आरंभ शुरू में ही काम बिगड़ गया। सिर में कफन बांधना, मरने के लिए तैयार होना। सरदार भगत सिंह सिर पर सिर में कफन बांधना, मरने के लिए तैयार होना। सरदार भगत सिंह सिर में कफन बांधकर घर से चले थे। सिर में कफन बांधना का मतलब क्या होता है? मरने के लिए तैयार होना। सिर उठाना, सिर उठाना मतलब होता है विद्रोह करना। जनता ने सरकार के विरुद्ध सिर उठाया। सिर फिरना मतलब पागल होना, बुद्धि भ्रष्ट होना। सिर फिरना मतलब पागल होना, बुद्धि भ्रष्ट होना। आजकल देवदास का सिर फिर गया है। सिर मुड़ना मतलब ठगना। ठगों ने उस यात्री का सिर अच्छा मुड़ा। सिर मुड़ना मतलब ठगना। ठगों ने उस यात्री का सिर अच्छा मुड़ा। हक्का बक्का रह जाना, भौचक रह जाना। हक्का बक्का रह जाना, भौचक रह जाना। दोस्त राम के बदल दोस्त राम के बदल जाने पर मैं हक्का बक्का रह गया, भौचक रह जाना। दोस्त राम के बदल जाने पर मैं हक्का बक्का रह गया। हक्का बक्का रह जाना मतलब भौचक रह जाना। दोस्त राम के बदल जाने पर मैं हक्का बक्का रह गया। हजामत बनाना मतलब मरम्मत करना। हजामत बनाना मतलब मरम्मत करना। मूर्ख बनाकर ठग लेना। उस ठग ने मुसाफिर की अच्छी हजामत बनाई। हजामत बनाना मतलब मरम्मत करना। हजामत बनाना मतलब मरम्मत करना, मूर्ख बनाकर ठग लेना। उस ठग ने मुसाफिर की अच्छी हजामत बनाई। हाथ उठाना मतलब पीटना। उसने उसने नाहक बच्चे पर हाथ उठा दिया। उसने नाहक बच्चे पर हाथ उठा दिया। हाथ उठाना मतलब पीटना। उसने नाहक बच्चे पर हाथ उठा दिया। हाथ कंगन को आरसी क्या, प्रत्यक्ष को प्रमाण की आवश्यकता नहीं होती। हाथ कंगन को आरसी क्या, प्रत्यक्ष को प्रमाण की आवश्यकता न होना। हाथ कंगन को आरसी क्या, प्रत्यक्ष को प्रमाण की आवश्यकता न होना। मैंने आपके सामने ही खेत जोत दिया है, देख लीजिए। हाथ कंगन को आरसी क्या। हाथ के तोते उड़ जाना, अक्ल गुम हो जाना। हाथ के तोते उड़ जाना, अक्ल गुम हो जाना। रुपयों की थैली क्या गायब हुई, उसके हाथ के तोते उड़ गए। हाथ के तोते उड़ जाना मतलब अक्ल गुम हो जाना। रुपयों की थैली क्या गायब हुई, उसके हाथ के तोते उड़ गए। हाथ को हाथ न सूझना मतलब घना अंधकार होना। हाथ को हाथ न सूझना मतलब घना अंधकार होना। रात में जब मैं बाहर निकला, हाथ को हाथ नहीं सूझ रहा था। हवा से बातें करना मतलब बहुत तेज चलना। बाबा भारती को घोड़ा बाबा भारती का घोड़ा हवा से बातें करता था। मिट्टी में मिलाना मतलब नष्ट भ्रष्ट कर देना। मिट्टी में मिलाना मतलब नष्ट भ्रष्ट कर देना। सेना ने बम से बम से किले को मिट्टी में मिला दिया। मिट्टी पलीत करना, बेइज्जत करना। भरे बाजार में उसने राम की मिट्टी पलीत कर दी। मिट्टी में मिलना, नष्ट होना। मिट्टी में मिलना मतलब नष्ट होना। राम का घर बम फटने से मिट्टी में मिल गया। मुंह की खाना मतलब बुरी तरह हारना। मुंह की खाना मतलब बुरी तरह हारना, अपमानित होना।
मुँह की खाना, बुरी तरह हारना, अपमानित होना। चीनी सेना ने ज़बरदस्त मुँह की खाई। मुँह जोहना या ताकना, सहायता के लिए दूसरों पर निर्भर रहना। मुँह जोहना या ताकना, सहायता के लिए दूसरे पर निर्भर रहना। रामनाथ सदा सेठ का मुँह जोहा करता करता है। मुँह तोड़ जवाब देना, चुप करा देना। मुँह तोड़ जवाब देना, चुप करा देना। बेटे ने बाप को मुँह तोड़ जवाब दिया। मुँह तोड़ जवाब देना, चुप करा देना। बेटे ने बाप को मुँह तोड़ जवाब दिया। मुँह ना मुँह ना दिखाना मतलब लज्जा से सामने ना आना। मुँह ना दिखाना, लज्जा से सामने ना आना। इस काले कारनामे के बाद वह मुझे अपना मुँह नहीं दिखाता है। मुँह ना दिखाना, मुँह ना दिखाना मतलब लज्जा से सामने ना आना। मुँह लटकना, नाराज़ होना। अजय मामूली बात पर भी मुँह लटका लेता है। मुँह लटकना मतलब नाराज़ होना। अजय मामूली बात पर भी मुँह लटका लेता है। मुँह देखकर बात करना, खुशामद करना। मुँह देखकर बात करना, खुशामद करना। कलाकार मंत्री का मुँह देखकर बात करता है। मुँह देखकर बात करना, खुशामद करना। मुँह फेर लेना, उपेक्षा करना। अजय ने परिवार से मुँह फेर लिया। मुँह फेर लेना मतलब उपेक्षा करना। मुँह मोड़ना मतलब विमुख होना। ऐन वक्त पर उसने राम से मुँह मोड़ लिया। मुट्ठी गरम करना, घूस देना। सेठ ने हाकिम की मुट्ठी गरम कर दी। मुट्ठी में करना, वश में करना। मैंने दरोगा को मुट्ठी में कर लिया। मुठभेड़ होना, भिड़ंत होना, मुलाकात होना। दोनों की फौजी में मुठभेड़ हो गई। मूछें उखाड़ना, सेखी मिटाना। मूछें उखाड़ना मतलब सेखी मिटाना। उस पहलवान को पछाड़ कर तुमने उसकी पूछे मूछें उखाड़ ली। मूछें नीची होना, बेइज्जत होना। हारने से उस पहलवान की मूछें नीची हो गई। मूछें नीची होना, बेइज्जत होना। हारने से उस पहलवान की मूछें नीची हो गई। रंग उड़ना, रंग फीका पड़ना। इस कपड़े का रंग उड़ गया है। रंग उड़ना, रंग फीका पड़ना। इस कपड़े का रंग उड़ गया है। रंग रंग जमाना, रंग जमाना मतलब धाक जमाना। पहलवान जी चेलों पर रंग जमाने लगे। रंग जमाना, धाक जमाना। पहलवान जी चेलों पर रंग जमाने लगे। रंग बदलना, नाराज़ होना। रंग बदलना मतलब नाराज़ होना, चाल चलना, अच्छी दशा में दशा में आना। सुरेश बात बात में रंग बदलता है। लॉटरी जीतकर रमेश का रंग बदल गया है। कलेजे पर सांप लौटना, ईर्ष्या या जलन होना। कलेजे पर सांप लौटना, ईर्ष्या या जलन होना। राम के लॉटरी खुलने पर उसके पड़ोसी के कलेजे पर सांप लौटने लगा। कागज़ काला करना, व्यर्थ लिखना। कागज़ काला करना मतलब व्यर्थ लिखना। केशव ने यह कहानी लिखकर केवल काग, कागज़ ही काला किया है। कान पर जूं तक न रेंगना, तनिक भी परवाह न होना। कान पर जूं तक न रेंगना, तनिक भी परवाह न होना। मैं रोज उसे पढ़ने के लिए कहती हूँ पर उसके कानों पर जूं तक नहीं रेंगती। कान भरना, शिकायत करना। कमल ने मेरे विरुद्ध पिताजी के कान भरे हैं। कान भरना मतलब शिकायत करना। कमल ने मेरे विरुद्ध पिताजी के कान भरे हैं। किताब का कीड़ा हर समय पढ़ने वाला है। किताब का कीड़ा बनने से ज्ञान प्राप्त नहीं होता। कान काटना, मात करना। कान काटना मतलब मात करना, आगे बढ़ जाना। मेरा घोड़ा दौड़ने में मोटर का भी कान काटता है। कान खड़े होना, सतर्क होना। गोली की आवाज़ सुनते ही उनके कान खड़े हो गए। कान पकड़ना, किसी बुरे कार्य को फिर न करने की प्रतिज्ञा करना। कान पकड़ना, किसी बुरे कार्य को फिर न करने की प्रतिज्ञा करना। बाबा कान पकड़ता हूँ, अब जुआ नहीं खेलूँगा।
कान में तेल डाल बैठना, सुनी अनसुनी करना। वह नौकर कान में तेल डालकर बैठा है। कान में तेल डाल बैठना, सुनी अनसुनी करना। खटाई में पड़ना या फूलना, रुक जाना, व्यर्थ की देर होना। सड़क मरम्मत का काम आजकल खटाई में पड़ गया है। खटाई में पड़ना या फूलना, रुक जाना, व्यर्थ की देर होना। खरी खोटी सुनाना, भला बुरा कहना। भारत ने केकई को भरत ने केकई को खरी खोटी सुनाई। खाक छानना, बहुत खोजना। मैं आपके लिए कब से खाक छान रहा हूँ। खून पसीना एक करना, कड़ी मेहनत करना। नौकरी के लिए राम ने खून पसीना एक कर दिया। गड़े मुर्दे उखाड़ना, पुरानी बातें को सामने लाना। सुदामा सदा गड़े गड़े मुर्दे को उखाड़ता ही उखाड़ता ही रहता है। गड़े मुर्दे उखाड़ना, पुरानी बातों को सामने लाना। गाल बजाना मतलब डिंग हाँकना। राम यूँ ही गाल बजाता रहता है। गाल बजाना मतलब डिंग हाँकना। गिरगिट की तरह रंग बदलना, तुरंत तुरंत विचार बदलना। देवघर का क्या विश्वास हुआ तो गिरगिट की तरह रंग बदलता रहता है। गुलर का फूल होना, दुर्लभ वस्तु होना। आजकल रामनाथ गुलर का फूल हो गया है, वह मुश्किल से दिखाई पड़ता है। गले मढ़ना, इच्छा के विरुद्ध कुछ सौंपना या सम्मान सामान थमा देना। गले बढ़ना, इच्छा के विरुद्ध कुछ सौंपना या सामान थमा देना। दुकानदार ने अपनी बेकार चीजें ग्राहक के गले मढ़ दी। घरों पानी पड़ जाना, खूब लज्जित होना। अपने अनुज की करतूत सुनकर मुझ पर घरों पानी पड़ गया। घरों पानी पड़ जाना, खूब लज्जित होना। घुटने टेकना, हार मानना। आखिर रमेश ने अपने काम से घुटने टेक ही दिए। जी जलना, कष्ट होना। किसी की उन्नति देखकर दुष्ट व्यक्ति का जी जलने लगता है। जी छोटा करना, उत्साहीन होना। जी छोटा मत करो, सफलता अवश्य मिलेगी। दम भरना, अपनी झूठी तारीफ करना। अपनी प्रगति का दम मत भरो क्योंकि तुम्हारी कर्महीनता से सभी अवगत है। दांत से दांत बजना, बहुत जाड़ा पड़ना। माघ महीने की सुबह में कभी कभी दांत से दांत बजने लगते हैं। दो टुक कहना, दो टुक कहना, दो टुक कहने पर वह नाराज हो गया। नजर चुराना, नाक कटाना, मर्यादा नष्ट करना। नाक में दम होना, तंग होना। नाको चने चबाना, तंग होना। नौ दो ग्यारह होना, भाग जाना। पानी पानी करना, लज्जित करना। पानी फेरना, बर्बाद करना। पानी फेरना मतलब बर्बाद करना, मटियामोट करना। अपनी चाल से अजय ने मेरे किए कराए पर पानी फेर दिया। पीठ ठोकना मतलब उत्साहित करना। राम के पास होने पर मैंने उसकी पीठ ठोकी। पीठ दिखाना, हार कर भाग जाना। पीठ दिखाना, हार कर भाग जाना। लड़ाई के मैदान में चीनी सेना ने पीठ दिखा दी। पोल खोलना, भंडाफोड़ होना। पोल खोलना मतलब भंडाफोड़ होना। बीच सभा में राम ने चोर बाजारी की सेठ की पोल खोल दी। पौ बारह होना, बन आना, लाभ होना। इस व्यापार में आजकल राम के पौ बारह है। फूला न समाना, बहुत उल्लासित होना। बेटा पैदा होने के समाचार पाकर वह फूला न समाया। बाग बाग होना, बहुत प्रसन्न होना। रुपये पाकर वह बाग बाग हो गया। बातें बनाना, झूठ बोलना, खुशामद करना। संजय खूब बात करता है, उससे बचो। बाल की खाल निकालना, नुक्ताचीनी करना, बारीकी निकालना। रामलाल को बाल की खाल निकालने की आदत पड़ गई है। भीगी बिल्ली होना या बन जाना। लाचार होना, भय से चुप होना।
एक ही डांट में वह भीगी बिल्ली बन गया। मज़ा चखाना, बदला लेना, आज मैं अशोक को मज़ा चखाऊँगा। नाक रगड़ना, दीनतापूर्वक प्रार्थना करना, नौकर ने अपने मालिक के सामने बहुत नाक रगड़ी पर सुनवाई न हुई। नाक काटना, बदनाम करना, नाक काटना, बदनाम करना, मोहन ने भरी सभा में अपने मित्र की नाक काट ली। नाक काटना, प्रतिष्ठा नष्ट होना, बेटे के कुकर्म से पिता की नाक कट गई। नाक का बाल होना, अधिक प्यारा होना, श्याम अपने माता पिता के नाक की बाल है। नाक रखना, इज़्ज़त रख लेना, रमेश ने मौके पर अपने मित्र की नाक रख ली। नाक भौं सिकोड़ना, घृणा एवं अरुचि प्रदर्शित करना, लोग भिक्षुक को देखकर नाक भौं सिकोड़ने लगते हैं। कन्नी काटना, बन बच निकलना, रमेश को देखते ही उसके मित्र कन्ने काटने लगे। आस्तीन का सांप होना, कपटी मित्र होना, मेरा उस पर बड़ा विश्वास था पर वह तो आस्तीन का सांप निकला। अंधे की लकड़ी एकमात्र सहारा होना, इकलौते पुत्र की मृत्यु ने उस अंधे की लकड़ी भी छीन ली। आटे दाल का भाव मालूम होना, कष्ट का अंदाज़ा होना, आटे दाल का भाव मालूम होना, कष्ट का अंदाज़ा होना। बड़ा हाँकते थे वे, अब जब सर पर पड़ी तो आटे दाल का भाव मालूम हो जाएगा। आकाश पाताल का अंतर होना, बहुत ज़्यादा अंतर होना, इसमें उसमें तो आकाश पाताल का अंतर है। कान भरना, चुगली करना, शिकायत करना, मेरे विरुद्ध उसने अभी से कान भरना शुरू कर दिया है। कान फूकना, चुगली करना, मालूम नहीं किसने मेरे विरुद्ध इसके कान फूक दिए। कागज़ काला करना, व्यर्थ लिखना, क्यों दिन रात व्यर्थ कागज़ काला करते रहते हो। गिरगिट की तरह रंग बदलना, एक स्थान पर स्थिर न रहना, चाचा जी तो हमेशा गिरगिट की तरह रंग बदलते रहते हैं। घाट घाट का पानी पीना, बहुत अनुभवी होना, भला ये कभी धोखा खा सकते, ये तो घाट घाट कर पानी पीकर बैठे हुए हैं। जले पर नमक छिड़कना, पहले से ही दुखी रख को और दुख देना, कुछ लोगों का तो स्वभाव ही अजीब होता है, वे किसी को सहानुभूति क्या देंगे, उल्टे जलक पर जले पर नमक छिड़कते रहते हैं। जान पर खेलना, मृत्यु से बिना डरे कुछ करना, जान पर खेलना का क्या मतलब होगा, मृत्यु से बिना डरे कुछ करना। उन्होंने अपनी जान पर खेलकर उस बच्चे को आग की लपेटों से बचा लिया। डेढ़ चावल की खिचड़ी पकाना, एकाकी ऊँचे मंसूबे बांधना। मिल भाई मिलकर एक काम करने का फैसला करो, डेढ़ चावल की खिचड़ी पकाना मुझे पसंद नहीं है। ढोल पीटना, चिल्लाते फिरना, जो कुछ कहना है मुझसे कहो, चारों ओर क्या ढोल पीटते हुए चलते हो। तोते की तरह आँखें फेरना, किए गए उपकार को न मानना, वह तो पूरा धूर्त निकला, काम बनते ही उसने तोते की तरह आँखें फेर ली। दांत गराना, किसी चीज़ को पानी पाने की गहरी चाह रखना, इस वस्तु पर वह बहुत पहले से ही दांत गराए हुए है। दिल दरिया होना, उदार उदार हृदय होना, वैभव पाकर उनका दिल दरिया हो गया था। नाक में दम होना, परेशान हो जाना, तुम्हारी शिकायत सुनते सुनते मेरी नाक में दम आ गया है। निन्यानवे के चक्कर में पड़ना, धन जुटाने के फेर में पड़ना, निन्यानवे के चक्कर में पड़ना, धन जुटाने के फेर में पड़ना, निन्यानवे के चक्कर में पड़ने पर मन की शांति कहाँ। पानी पानी होना, लज्जित होना, रंगे हाथों अपनी चोरी को पकड़ाते देखकर वह पानी पानी हो गया। पेट में चूहे कूदना, खूब भूख लगना, पेट में चूहे कूद रहे थे पर चूल्हा सुबह से ठंडा पड़ा था। पापड़ बेलना, तरह तरह के धंधे करके अनुभव प्राप्त करना। देखो मुझे चोर चुराने की कोशिश मत करो, मैंने बहुत से पापड़ पेले हैं, पापड़ बेले हैं। भीगी बिल्ली होना, डर से दुबका दुबका रह जाना, उसने आगे तो वह एकदम से भीगी बिल्ली ही बन जाता है। मन मिलना, एक राय वाला होना, हर बात पर सभी का मन सभी से नहीं मिलता है। मन मिलना, एक राय वाला होना, हर बात पर सभी का मन सभी से नहीं मिलता है, ठीक है। सब्जबाग दिखाना, ये सही से नहीं दिख रहा है, कितना सारा है। अच्छा लास्ट पेज ही है, चलिए उन्नीस मिनट हो गए। सिर खुजलना, सिर खुजलाना मतलब बहाना सोचना, चिंता में पड़ना। सिर खुजलाना, सिर खुजलाना मतलब बहाना सोचना, चिंता में पड़ना। बहुत जानने का दावा करते थे तुम, अब जवाब मांगने पर सिर क्यों खुजलाने लगे। हक्का बक्का रह जाना, अचंभे में आ जाना। संदूक सहित नौकर को भागा हुआ सुनकर वे हक्का बक्का रह गए। होश ठिकाने कर देना, अक्कड़ भुला देना। क्या सम, समझा है उसने, एक ही झापड़ में उस उसके होश ठिकाने कर दूंगा। हृदय से लगाना, अतिशय आत्मीयता जताना। माँ ने बेटे को देखते ही हृदय से लगा लिया। हाथ साफ करना, खूब खाना, मारना, बेईमानी करना। मैंने अपने मित्रों के साथ आज रसगुल्ले पर खूब हाथ साफ किया। हाथ खाली होना, पास में पैसे न होना। हाथ खाली होने के कारण मैं आपकी सहायता करने में असमर्थ हूँ। हाथों हाथ बिक जाना, ग्राहकों द्वारा तुरंत ले लेना। उनके माल के बाजार में आने की देर थी कि सारा का सारा माल हाथों हाथ बिक गया। हथेली पर बाल जमाना, असंभव कार्य करने की ठानना। मैंने तुम्हें कितनी बार समझाया कि यह संभव नहीं, मगर तुम तो हथेली पर बाल जमाना चाहते हो। असंभव कार्य करने की ठानना, हथेली पर बाल जमाना। तो आज की वीडियो में हम लोग जाने हिंदी सौ मार्क्स और हिंदी फिफ्टी मार्क्स से रिलेटेड बहुत ही अति महत्वपूर्ण मुहावरा, जो कि आप लोगों की परीक्षा में सीधा पूछा जा सकता है। तो चलिए इस वीडियो को आप लोग देख लीजिए और आप लोगों को इस वीडियो को देखने के लिए ज़्यादा स्ट्रगल नहीं करना है, बस आप लोगों को वीडियो चालू करना है, कान में हेडफोन लगा लीजिए, बस ऑडियो की तरह सुन लीजिए, आप लोगों को याद हो जाएगा, ठीक है। दो चार बार सुन लीजिएगा तो अच्छे से याद हो जाएगा। मिलते हैं अब हम लोग किसी भी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye and thank you and thanks for watching my video.